हेलो दोस्तों तो आज की वीडियो में मैं आपको अलमारी को ऑर्गेनाइज़ करना बताऊंगी कि कम स्पेस में आप ज़्यादा से ज़्यादा कपड़े कैसे रख सकते हैं। तो हमारी वीडियो आप लास्ट तक देखें। अगर हमारी वीडियो अच्छे लगे तो हमारे चैनल को लाइक शेयर ज़रूर करें। और दूसरा मैं बताऊंगी कि जब भी आप ट्रैवल पे जा रहे हैं तो अपने बैग की पैकिंग कैसे करें। अगर आप इस तरीके से बैग की पैकिंग करेंगे तो कम स्पेस में काफ़ी ज़्यादा सामान आ जाएगा। तो चलिए शुरू करते हैं वीडियो। तो सबसे पहले मैं अपनी अलमीरा को ऑर्गेनाइज़ करूंगी। देखिए मेरी अलमीरा अभी कैसी फैली पड़ी है। तो बीच-बीच में इसको ऑर्गेनाइज़ करते रहना चाहिए जिससे कि हमारी अलमारी एकदम साफ़ रहे और एकदम क्लीन दिखे। पहले तो हम अलमारी के सारे कपड़े निकाल लेंगे और जो भी सामान रखा है वो सारा हम निकाल लेंगे। तो देखिए मैंने सारे कपड़े बेड पे निकाल लिए हैं और एक एक करके हम सबको फोल्ड कर लेंगे और सबको अलग-अलग रख देंगे। जैसे टी शर्ट फोल्ड की है तो एक साइड हम टी शर्ट रख देंगे, जीन्स फोल्ड किए हैं तो एक साइड हम जीन्स रख देंगे। तो आप इस तरीके से कपड़े फोल्ड कर लें। तो मैंने लोअर फोल्ड कर लिया है, अब टी शर्ट फोल्ड कर लूँगी तो सारे लोअर हम एक साइड रख लेंगे और सारी टी शर्ट को हम एक साइड रख लेंगे और जो भी कपड़े हैं सबको हम अलग-अलग रख देंगे। तो दोस्तों जो मैं बता रही हूँ उस तरीके से अगर आप अलमारी को ऑर्गेनाइज़ करेंगे तो आपकी अलमारी में काफ़ी कपड़े आ भी जाएंगे और उसके बाद स्पेस भी बच जाएगा। तो देखिए मैंने सारे कपड़े फोल्ड कर लिए हैं। मैंने जो कुर्तियाँ हैं वो सबको अलग कर दिया है, लेगिंग्स है वो अलग कर दिए हैं, जीन्स है ये जीन्स है इनको सबको अलग कर दिया है और ये लोवर्स हैं इनको भी अलग कर दिया है। तो सबको मैंने अलग-अलग कर दिए हैं जिससे कि जब हम अलमारी में रखें तो ढूंढने में दिक्कत ना हो। अब हम इसको अलमारी में रखेंगे। तो जो सूट हैं वो इस तरीके से आप टांग दें, आप उसको लंबा हैंग ना करें। अगर आप लंबा हैंग करेंगे तो आपको नीचे रखने की कोई स्पेस नहीं बचेगी। तो हमारे ऊपर सूट भी टंग जाएंगे और नीचे हम दूसरे कपड़े भी रख सकते हैं। तो देखिए ये मैंने अपनी अलमारी को पूरा ऑर्गेनाइज़ कर लिया है। देखिए ये सूट भी टांग दिए हैं और नीचे कितना सारा सामान भी आ गया है। तो आप इस तरीके से अलमारी ऑर्गेनाइज़ कर लें। तो नीचे मैंने जीन्स रखे हैं, सबसे नीचे मैंने जीन्स रखे हैं और टॉप्स रखे हैं। तो ये देखिए मैंने सारे जीन्स रख दिए हैं एक साथ, हमें निकालने में भी दिक्कत नहीं होगी। और ये मैंने टॉप्स रख दिए हैं।
तो उसके बाद मैंने ये ऊपर टी शर्ट रखे हैं। सारी टी शर्ट को मैंने इस तरीके से फोल्ड कर दिया है। जब भी आप निकालेंगे तो आपको दूसरी टी शर्ट ख़राब नहीं होगी। तो आपको आराम से मिल भी जाएगी टी शर्ट और दूसरी टी शर्ट की फ़ोल्ड किया हुआ वो ख़राब भी नहीं होगा। उसके साइड में मैंने लोवर रख दिए हैं। तो जो डेली के पहनने वाले कपड़े हैं वो आप सामने सामने रख दें और जो आप कम पहनते हैं कपड़े उनको पीछे रख दें। तो ये देखिए, ये मैंने पैंट रखे हुए हैं अपने जो कुर्तियों के साथ पहनते हैं और प्लाजो हैं और ये सारी लेगिंग्स हैं और ये मेरी कुर्तियाँ हैं। इन कुर्तियों को मैं डेली यूज़ में पहनती हूँ। तो जो सारा डेली यूज़ वाला सामान है, जो डेली हम पहनते हैं टी शर्ट लोबर या जो भी कुर्तियाँ हैं तो वो मैंने नीचे रख दिए हैं और जो अच्छी वाली सूट्स हैं वो मैंने ऊपर हैंग कर दिए हैं। तो इस तरीके से आप ऊपर हैंग कर दें और नीचे भी काफ़ी सारा सामान आ जाएगा तो आपका सामान डबल आ जाएगा। अगर आपको अलमारी में ज़्यादा सामान रखना है तो आप इस तरीके से रख सकते हैं। और ऊपर भी मैंने कुछ कपड़े रख दिए हैं, जो कम यूज़ करते हैं वो कपड़े मैंने सबसे ऊपर रख दिए हैं। तो यहाँ मैंने सारे पर्स रख दिए हैं, जो भी पर्स हैं वो सारे एक जगह पे रख दिए हैं और यहाँ मैंने टॉवल्स रख दिए हैं। और इसमें मेरे थोड़ी सी ज्वेलरी और जो भी पैसे वैसे हैं वो उसमें रख दिए हैं। और जो पर्स हैं वो मैंने नीचे के ड्रॉर में रख दिए हैं और जो घड़ी है वो भी नीचे के ड्रॉर में रख दिया है। और इसमें मेरे इम्पोर्टेंट डॉक्यूमेंट हैं और जो भी पेपर हैं वो मैंने सारे इसमें रखे हुए हैं। और नीचे के ड्रॉर में मैंने अंडरगारमेंट्स रखे हैं। और साइड वाले ड्रॉर में मैंने सॉक्स, हैंकी, जो भी एक्स्ट्रा सामान है वो सब उसमें रख दिया है। तो दोस्तों आप इस तरीके से अलमारी को ऑर्गेनाइज़ करेंगे तो आपकी अलमारी में काफ़ी स्पेस बच भी जाएगा और आपके काफ़ी कपड़े आ भी जाएंगे। तो देखिए मेरी अलमारी में काफ़ी कपड़े आ भी गए हैं और आपको थोड़ी खाली भी लग रही होगी। इसमें आप मेकअप का सामान भी रख सकते हैं। तो आपके पास अगर ड्रेसिंग नहीं है या आप अपनी अलमारी में मेकअप का सामान रखना चाहते हैं तो आप एक ड्रॉर में मेकअप का सामान भी रख सकते हैं। उसमें मेकअप रखने के जो ऑर्गेनाइज़र होते हैं वो आप ले लें मार्केट से या आपके पास हैं तो वो आप उसमें रखें सारा सामान और एक ड्रॉर में आप रख दें। अब मैं आपको बताऊंगी कि जब भी हम ट्रैवल पे जाते हैं तो हमें बैग कैसे पैक करना चाहिए कि कम स्पेस में काफ़ी ज़्यादा सामान आ जाए। तो ये मैंने छोटा सा बैग लिया है, जैसे हम एक दो दिन के लिए जा रहे हैं तो हम मैंने छोटा सा बैग लिया है और इसमें मैं आपको सामान रख के दिखाऊंगी। तो ये देखिए, ये मैंने जीन्स लिया है, इसको मैं इस तरीके से रोल कर दूंगी या कोई भी आप जो भी पैंट ले रहे हैं वो आप इस तरीके से रोल कर दें और उसको रख दें। ऐसे ही मैं दूसरे जीन्स को रोल करूंगी।
और इसको रख दूँगी। तो देखिए कितनी कम जगह में आपके दो जीन्स आ गए हैं। तो सारा सामान आप इस तरीके से रोल करके रख सकते हैं। अब मैं जैगिंग रखूँगी, वो वो भी मैं रोल करके रखूँगी और जो टी शर्ट है वो भी सब हम इस तरीके से रोल करके रखेंगे। अब मैं टी शर्ट रखूँगी। तो देखिए टी शर्ट भी बहुत कम स्पेस में आ गई हैं, ये काफ़ी कम स्पेस लेती हैं तो आप इस तरीके से रोल करके रखेंगे तो सारा सामान काफ़ी कम स्पेस लेगा। अब मैंने लोवर भी रख दिया तो जो भी चीज़ आप रख रहे हैं इस तरीके से रोल करके रख दें। अब मैं सॉक्स को भी रखूँगी, उनको भी इसी तरीके से रोल करके इस तरीके से फोल्ड कर दूँगी। ऐसे रखने से आपके सॉक्स अलग अलग नहीं होंगे और जब भी आपको चाहिए तो आप दोनों सॉक्स आराम से मिल जाएँगे। तो अंडरगारमेंट्स भी आप इस तरीके से रख सकते हैं। मैंने पाउच रखा है, इसमें ब्रश, टूथपेस्ट ये सब चीज़ें इसमें रखी हैं। अब दूसरा पाउच लिया है, इसमें सारी मैंने मेकअप की चीज़ें रखी हैं। जो जो भी आपको मेकअप के लिए चाहिए वो आप एक पाउच में अलग रख दें। तो इसको भी हम रख देंगे, हम दूसरी साइड इसको रख देंगे पाउच को। अब मैंने दूसरा पाउच लिया है। दूसरे पाउच में डीओ है या बॉडी लोशन है, जो भी चीज़ें हैं, बड़ी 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 बॉटल हैं, उनको आप एक अलग पाउच में रख दें। तो इसको भी हम रख देंगे। तो ये देखिए दोस्तों, हमारा सारा सामान बैग में आ गया है। कितना छोटा सा बैग था, लेकिन काफ़ी सारा सामान आ गया है। आप नीचे और भी सामान रख सकते हैं। आप इसमें ऊपर की तरफ़ एक दो पेयर सैंडल्स के भी रख सकते हैं। अगर आपको ये एक्स्ट्रा चाहिए तो आप वो भी रख सकते हैं। अब मैं इसको बंद कर दूंगी तो हमारा बैग बन के बिल्कुल तैयार है। अभी इसमें काफ़ी सामान और आ जाएगा, तो अगर आपको और सामान रखना है तो वो भी आप रख सकते हैं। तो दोस्तों, आज की हमारी वीडियो आपको कैसी लगी हमें कमेंट्स में ज़रूर बताएं और हमारे चैनल को लाइक, शेयर, सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you.